नमस्कार, आप देख रहे हैं KKR NEWS और आपके साथ मैं हूं आरती गहलोत। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की।
कोरोना से जीतने में होमियोपैथी की भूमिका। 31 मई 2021 को शासकीय गृहविज्ञान स्नातकोत्तर अग्रणी महाविद्यालय होशंगाबाद द्वारा आयोजित होम आइसोलेशन में रह रहे उन लोगों के लिए यह ऑनलाइन सत्र है जिन्हें चिकित्सीय परामर्श की आवश्यकता है। अपने चारों ओर जो चिकित्सा पद्धतियों के प्रति असमंजस्य का वातावरण प्रत्येक व्यक्ति महसूस कर रहा है, जब यह जरूरी हो जाता है कि दवाओं से संबंधित भ्रम दूर किए जाए और लोग विश्वास के साथ दवा लेकर जल्द ही इस कोरोना नाम महामारी से जीतकर सामान्य जीवन की ओर अग्रसर हो। आज के इस ऑनलाइन सत्र में शासकीय गृह विज्ञान स्नातकोत्तर अग्रणी महाविद्यालय की प्राचार्य डॉक्टर कामिनी जैन ने कहा कि यह अत्यंत हर्ष का विषय है। आज हमारे बीच 100 से भी अधिक लोग मीटिंग में हैं। यह चौथा साप्ताहिक सत्र है। इस सप्ताह चिकित्सा पद्धतियों से संबंधित सकारात्मक संवाद किए जाएंगे, जिसमें चिकित्सा पद्धति का विश्वास के साथ पालन कर कोरोना से जीत सके। आज हमारे बीच मुख्य अतिथि वक्ता के रूप में भोपाल से होमियोपैथी चिकित्सक डॉक्टर देवेश यादव जी को परामर्श हेतु आज की मीटिंग में आमंत्रित किया गया है। वहीं वर्तमान समय में चिकित्सक सबसे व्यस्ततम जीवन जी रहा है, इसके बाद भी उन्होंने अपने अमूल्य समय दिया है। शासकीय गृह विज्ञान स्नातकोत्तर अग्रणी महाविद्यालय परिवार उनका हृदय से आभारी है। आज के मुख्य अतिथि वक्ता के रूप में ज्वाइन हुए डॉक्टर दीपेश यादव ने कहा कि कोरोना की टेस्ट रिपोर्ट आने तक इलाज प्रारंभ कर देना चाहिए। इस समय सर्दी, खांसी, बुखार आदि को सामान्य न मानते हुए गंभीरता से ले। यदि ऑक्सीजन का स्तर लगातार कम हो रहा है तो तुरंत अस्पताल में एडमिट करना चाहिए। ऐसे में होम्योपैथिक दवाएं स्थिति को संभालने में अत्यधिक सहायक सिद्ध होते हैं। उन्होंने वैक्सीनेशन को जरूरी बताते हुए कहा कि इससे होने वाले तत्कालीन प्रभाव जैसे बुखार आना, इम्यूनिटी प्रभाव होना आदि के लिए यदि कुछ होम्योपैथिक दवाएं ले ली जाएं तो इनसे बचा जा सकता है। होशंगाबाद से मुकेश दुबे की रिपोर्ट।
हमारे चैनल में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।